साथ अक्टूबर को जब एजरैल पर हमला हुआ तो उसकी सेना खायब थी सबसे एडवांस मानी जाने वाले इजरैल की खुख्या अजेंसी को हमले की बनक तक नहीं लगे इजरैल की एलीट यॉनेट पूरी तरह से फेल हो गए नेधन याहू और उनकी गबिनेट को समझ में नहीं आया कि ये हो क्या रहा है इसा पहली बार था जब इजरैल पर इतना बड़ा अटेक हुआ इजरैल पूरी तरह नाकाम हो गया लेकिन उसकी एक बैटालियन थी जो पूरी तरह अलर्ट थी और इस बैटालियन को इजरैल में बिल्ली बैटालियन के नाम से जाना जाता है ये बिल्ली बैटालियन क्या है इस बैटालियन की ताकत क्या है ये इस्राइल की सबसे खूंखार फोर्स बनकर अचानक कैसे उपरी है? ये समझने के लिए सबसे पहले 7 अक्टूबर का आपरेशन देखे जब हमास ने इस्राइल पर 175,000 रोकेट लागे घाजा पट्टी से हुए हमले के बाद एस्राइल के प्रधानमंत्री बेनमिल नेतनियाहू ने जंग का ऐलांग कर दिया और फिर जो हुआ ये तस्वीरें उसकी गबाही दे रही है लेकिन नेतनियाहू जंग का ऐलांग कर दिया उससे पहले इस्राइल की एक ऐसी यूनिट एक्टिव हो गई जिसने हमास के हमले को कमजोर कर दिया यही यूनिट एस्राइल में बिल्ली बाटैलियन के नाम से जानी जाती है इसी बिल्ली बाटैलियन ने हमास के हमले को पूरी तरह कामयाब नहीं होने दिया इस बिल्ली बाटैलियन में 70% से ज़्यादा कमांडो लड़कियां हैं ये लड़कियां इस्रेल में शीरनी कही जाती है इस्रेल की स्पूर्स को असल में काराकल बटैलियन कहा जाता है ये बटैलियन इतनी खदरनाक है कि जिस मिशन को पूरा करने की ठान ले उसे अंजाम तक पहुचा कर ही दम लेती है इस बार भी यही हुआ, साथ अक्टूबर को होए हमले के बार बिल्ली बटैलियन एक्टिव होई और उसकी तीरा कमांडो लड़कियों ने हमास के सौल लड़ाकों को मार दिया आईडियव की महिला कॉमबैट फोर्स की ये टीम कैसे काम करती है इसको कमांड कौन करता है, काराकल यानि बिल्ली बटैलियन में शामिल होने के लिए महिला जवान को कितनी खतरनाख क्रेणिंग से गोजरना पड़ता है ये सब आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले आप बिल्ली बटैलियन के ओपरिशन हमास के बारे में जान लीजिए कि कैसे सिर्फ तेरा कमांडर ने हमास के मिशन को पूरा होने से पहले, उसे फेल कर दिया हमास के हमले की जानकारी मिलते ही कर्णल बेन यहुदा अपने तेरा सैनिकों के साथ मिसर की सीमा के पास इसरैल की सूफा मिलिटरी बेस पर पहुँची यहीं पर हमास ने हमला किया खा और वहां पहुँचते ही इस बिल्ली बटैलियन की कमांडों ने लड़ना शुरू कर दिया सूफा मिलिटरी बेस पर पहुँचने पर बिल्ली बाटैलियन ने देखा कि हमास ने कम से कम 50 इसरेली सैनिकों को बंधक बनाया हुआ है दोनों करफ से जबरदस्त लड़ाई हो इसरेल का धावा है कि लगातार चार घंडे तक पारिंग में करणल बेन यहूदा और उनकी साथी कमांडर ने हमास के कई लड़ाकों को मार गिरा है हना कि इस दोरान बिल्ली बाटैलियन के कुछ कमांडों भी गायल हो गए लेकिन करणल बेन यहूदा का इरादा डिगा नहीं और वो टटी रहे इस दोरान इसरेल की नेवी के कमांडर भी हमास से लड़ने सूफा मिलिटरी योनिट पहुँच गए यह लड़ाई करीब 14 घंटे थक चली जिसमें बिल्ली बाटैलियन ने सौ हमास लड़ाकों को मार गिराया और अपने साथी सैनिकों को भी छोडा लिया 14 घंटे का यह ओपरेशन इसरेल के सैन इतिहास में बड़ा मुकाम पाचुगा है इस ओपरेशन के बाद पूरे इसरेल में करनल बेन यहूदा और उनकी टीम हीरो बन गई है हर कोई इसरेल के इस बिल्ली बाटैलियन की तारीब कर रहा है लेकिन यह पहली बार नहीं है जब करनल बेन यहूदा इतनी बहादुरी के साथ लड़ी और अपने सैनिकों की जान बचाए साल 2014 में भी बेन यहूदा मिस रिपोर्डर पर इसी तरह के ओपरेशन के दोरान जखनी हो गई थी लेकिन उन्होंने हार नहीं माने और युद में एक दुश्मन को मार गिराया था इसरेयल की बिल्ली बाटैलियन वाकई बहुत खतरनाक फोर्स है अब ये भी समझ लीजे कि ये बिल्ली बाटैलियन काम कैसे करती है दरसल इस खतरनाक बाटैलियन में महिला और पोरुष दोनों सैनिक मिलकर काम करते हैं किसी भी ओपरेशन को अन्जाम देते हैं खास बात ये कि इस बाटैलियन में महिलाओं की तादाद पोरुषों के मुकाबले काफी ज़ादा है बिल्ली बाटैलियन में करीब 70% दी महिला सैनिक होती है जबकि 30% पोरुष सैनिक ये बाटैलियन 2004 में बनाई गई थी दरसल काराकल बिल्ली की एक प्रजाती है इसी तरह इस फोर्स को बिल्ली बाटैलियन का नाम दिया गया है इस बाटैलियन कमिशन मिस्र और जॉर्डन की साथ इस्रेयल की सीमा के नेकरानी करना है ताकि इस्रेयल की सीमा में किसी भी तरह की कोई घुसपैथ ना हो पाए इस्रेयल की सेना में महिलाओं की तादाद ज्यादा है करीब दो लाख एक्टिव सैनिकों में पचास हजार महिलाएं हैं किसी भी उपरेशन में ये बराबर से शरीक होती है इस्रेयल की कराकल बैटैलियन की कामियाबी का रेट बहुत ज्यादा है हमास के अटैक के बाद कई मोर्चो पर इन्होंने सफल ऑपरेशन किया और अभी भी इन महिलाओं सैनिकों की तैनाती कई मोर्चे पर की गई है दरसल इस्रेयल की सेना में महिला जैनिकों की महतोपून भूमिका है लेकिन सवाल ये है कि अब क्या गाजा में Ground Operation में भी उन्हें शामिल किया जाएगा क्या बिल्ली बाटेलियन गाजा में हमास का शिकार करने उत्रे की मिस्र के पॉर्डर पर बिल्ली बाटेलियन ने जिस तरह से Operation को अंजाम दिया है हो सकता है उसके बाद नेतन्याहू इस युनिट को गाजा में ग्राउंड ओपरेशन के लिए भेजना चाहें क्योंकि इस्रैल के सामने गाजा के अंदर हमास सबसे बड़ा दुश्मन है लेकिन नेतन्याहू के सामने मुश्किल ये कि गाजा के बाहर हिजबुला ताक लगाय बैठा है कि कब इस्रैल पर हमला किया जाए अगर इस्रैल की सेना फिलस्तीन के गाजा में घुसी तो वो उतरी सीमा की तरफ से इस्रैल पर चड़ाई कर देगा इस्रेल और लेबनन के बीच करीब 130 किलो मीटर लंबा बॉर्डर है यहां संयुक्त राश्ट की शांती सेना तैनात रही है इसमें भारत की फौज भी शामिल है इस स्वक्त इस्रेल को गाजा से जादा इस बॉर्डर की टेंशन है क्योंकि अगर इस्रेल गाजा में घुसा तो हेजबुल्ला उत्तर की तरब से इस्रेल पर हमला बोल देगा लेकिन इस स्वक्त इस्रेल के सेर पर बदले का खून सबार है इस्रेल एक के बाद एक हमले गाजा पर कर रहा है इस वक्त 42 प्रतिशत गाजा बर्बाद हो गया है रोजाना सैक्रों लोगों की जान जा रही है फिलिस्तीन के स्वास्त विभाग का दावा है कि पूरा मेडिकल सेटप तबाह हो चुका है गाजा के अंदर खून खराबा जारी है जंग यूँ ही जारी रही तो बर्बादी के आंकड़े बढ़ना तैय है फिलिहार गाजा में हमास को मारने के लिए बंबारी के बीच इस्रैल और हिजबुल्ला को दोनों तरब से इंतसार किया जा रहा है कि पहला हमला कौन करें कि अज़ बंबारी के लिए जारी बंबारी के लिए जारी के लिए जारी के लिए ठीक बड़ना तैय है